और खबर राजधानी पटना से है जहां Crime Control को लेकर देरात पटना SSP कारयाले में Crime Meeting हुई है Crime Meeting में सभी City, SP, DSP और पटना जो लेकर सभी थाना प्रभारियों की मौजूदगी रही Crime Control को लेकर पट्टा SSP ने कई थाना प्रभारियों को फटकार भी लगाया है और क्राइम कंट्रोल करने के निर्देश भी दिया है SSP राजिव मिस्रा ने बताया कि कई ऐसे मामले हैं जिसमें अपराधी अभी तक नहीं पकड़े गए है SSP तमाम थाना प्रभारियों को निर्देश दिया गया है कि जो भी आरोपी हैं उनकी जल्द गिरफ तारी की जा सके पिछले माहिन जो आप उम्मीद रखते हैं कि उनका भी डिडिटैक्शन हो जाएगा है और कुछ cases में investigation track पर हो और आने वाले समय में हम लोग ये उम्मीद रखते हैं कि उनका भी detection हो जाएगा है इसके अलामा जो महत्पूर्ण विसे हैं जैसे जो SCST Act से related cases हैं जो POXO Act से related cases हैं उनका तैंस समय में निस्पादन हो इसके लिए और अधिक प्रयास करने की जुरुवत है उस सम्मन में जो SHO और SDPO जिनका अपेक्षित परफार्मेंस नहीं था उनको सुधार के लिए निर्देशित किया गया है इसके अलामा जो हाली में सरवोच नियाले के पिछले दो वरसों में कुछ महत्पून आदेश आया हैं गिरफतारियों से लेकर जिसमें बिसेस रूप से जो पुराना CRPC सा जिसमें साथ साल से कम की सजा के मामलों में 41 का नोटिस देकर निस्पादन करना था और जो नया कानून आया है BNSS उसमें जो प्रावधान है 351 में उसके अरनुरूप जो है सभी को उसका सत्व प्रस्यत अनुपालन सुनिश्चित करने क लिए और जब भी ऐसे मामले में कोई गिरफतारी की जाती है तो नियाले में जो चेकलिस्ट है उसके साथ है कि उसको फारवड किया जाए जिससे गिरफतारी करने के जो कारण है उसको इसको पश्ट किया जाए इसके एक दो जो घर के लिए ग्रॉसरीज की जरूरत हो या चाहिए फल और सबजी, डेरी या बेकरी प्रोडक्स चाहिए, या बेवरेजस, स्नेक्स और ब्रांडेट फूर्स चाहिए हो या ब्यूटी प्रोडक्स, अब इनके लिए अलग-अलग दुकानों की तलाश हुई खत्म, क्योंकि नाची में खुल गया है केस्टो माट, जो र 53989339 पांच राज्ये, 61 सहर, 150 प्रोजेक्ट और एक वास्तु विहार, नई सोच, नया घर, बनाए रखिये अपना प्यार, सेवा में है वास्तु विहार प्रोजेक्ट